नमस्कार दोस्तों, आपका Diler Purvanchal में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको पूर्व कैबिनेट मंत्री बलराम यादव के बारे में बताने जा रहे हैं। बलराम यादव सपा के संस्थापक सदस्यों में एक हैं। आजमगढ़ के निवासी बलराम यादव का उत्तर प्रदेश राजनीति में एक बड़ा दबदबा है। वर्ष 1978 में पहली बार बलराम यादव ब्लॉक प्रमुख बने। इसके बाद वे राजनीति में आगे बढ़ते चले गए। 1980 में बलराम यादव विधायक का चुनाव लड़े, पर वो चुनाव हार गए। इसके बाद उन्नीस सौ चौरासी में वे पहली बार चौधरी चरण सिंह के लोक दल से विधायक बने। फिर उन्नीस सौ नवासी में दूसरी बार विधानसभा पहुंचे। इसके बाद बलराम यादव उत्तर प्रदेश की राजनीति में लगातार सक्रिय रहे और वे उत्तर प्रदेश के एक बड़े नेता के तौर पर उभरते गए। इसके बाद मुलायम सिंह यादव के साथ समाजवादी गठन में बलराम यादव ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। सपा के टिकट पर उन्नीस सौ इक्यानवे और उन्नीस सौ तिरानवे में सफल हुए। उन्नीस सौ अट्ठानवे में बलराम यादव एमएलसी बने। बलराम यादव को हमेशा सपा सरकार के मंत्रिमंडल में बड़ा पद मिला। पूर्वांचल की राजनीति के बड़े नेता के तौर पर जाने जाते हैं बलराम यादव और आजमगढ़ के लोकप्रिय नेता हैं बलराम यादव। बलराम यादव को मुलायम सिंह यादव का का बहुत करीबी कहा जाता है। तो ये रहे दोस्तों उत्तर प्रदेश की राजनीति के बड़े चेहरे बलराम यादव, जो कि पूर्वांचल और उत्तर प्रदेश में एक अच्छा पकड़ रखते हैं। बलराम यादव को मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव का बहुत करीबी नेता कहा जाता है और ये आजमगढ़ के एक लोकप्रिय नेता हैं। ये कई बार विधायक और कई बार मंत्री रह चुके हैं। तो ये रहे दोस्तों उत्तर प्रदेश के बड़े कैबिनेट, पूर्व कैबिनेट मंत्री बलराम यादव। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।